गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आज की क्लास में। जैसा कि आप सभी को नोटिफिकेशन में पता चल गया होगा कि आज हम रैंकिंग ऑर्डर का पार्ट वन स्टार्ट करने वाले हैं, तो चलिए उसी में स्टार्ट करते हैं। Let's crack UPSC CSE with India's largest learning platform. ठीक है बेटा, और वे आप सभी जानते हैं, वे है आपकी अपनी Unacademy. देखिए बेटा, मैं डेली यही कहता हूं कि यदि आपने प्लस या आइकॉनिक पे Subscription नहीं लिया है तो जल्दी से Subscription लें। आप ये सोचते होंगे ये सर डेली इसी बात को क्यों कहते हैं, क्योंकि बेटा no no selection without Subscription. यदि आप कोई भी Subscription नहीं लेते हैं तो फिर आपके सिलेक्शन में जो टाइम थोड़ा लगने वाला है वो थोड़ा टाइम एक्स्ट्रा हो जाएगा। यदि आपका सिलेक्शन वन ईयर में होने वाला होगा तो फिर आपको थोड़ा टाइम ज़्यादा लगेगा। रीजन क्योंकि जब तक आपको एक प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिलेगी आप कम टाइम कम टाइम में ज़्यादा चीज़ों को नहीं सीख पाएंगे। ठीक है, तो देखिए Subscription का बेनिफिट क्या रहेगा, डेली लाइव क्लासेस रहेंगे, लाइव टेस्ट रहेगा, अनलिमिटेड एक्सेस रहेगा और सबसे बेस्ट फीचर क्या है, स्ट्रक्स कोर्स रहेगा। मतलब pre plus mains plus MI सभी की प्रिपरेशन एक ही Subscription में रहेगी बेटा। ठीक है, आप सभी ने यदि अभी तक Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड नहीं की है तो जल्दी से Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करें। ठीक है, उसका बेनिफिट क्या रहेगा, आपको पता है कि जैसे कि मैं Monday to Saturday daily, Monday to Saturday daily four to five P M मेरी Unacademy लर्निंग ऐप पर क्लास रहती है, वो सभी के लिए फ्री है। यदि आप Unacademy लर्निंग ऐप को डाउनलोड करते हैं तो आपको इतनी सारी फ्री लाइव क्लासेस मिलेंगी जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगी। तो सबसे पहले Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करिए। ठीक है, मेरे बारे में लगभग सभी स्टूडेंट जानते हैं, मैं Pankaj Agarwal आपका रीजनिंग गुरु, लास्ट नाइन ईयर से मैं रीजनिंग पढ़ा रहा हूँ। ठीक है, यदि देखिए आप Unacademy से जुड़ते हैं तो आपको बेनिफिट क्या रहेगा, आपको इंडिया के हंड्रेड प्लस top educator से पढ़ने का मौका मिलेगा। जैसे कि सुदर्शन सर हैं, पटेल सर हैं, रोमन सेरी सर हैं, मुदित गुप्ता सर हैं, और गेस्ट फैकल्टी में आप सभी जानते होंगे जैसे कि किरण बेदी भी साथ में क्लास ले रही हैं पटेल सर की। ठीक है, तो गेस्ट फैकल्टी में भी आपको अच्छे अच्छे टीचर्स की जो एक्स ias ऑफिसर है उनकी क्लास रहेगी। ठीक है, यदि आप UPSC CSE का Subscription लेते हैं बेटा जी तो उसमें बेनिफिट क्या रहेगा, आपका एक ही Subscription सारे सब्जेक्ट कवर कराएगा, polity, geography, science and tech, art and culture, मतलब एक ही Subscription में आपको सारी क्लासेस मिलेंगी। देखिए देखिए Unacademy ने अब थ्री ईयर की भी प्लान प्लान लॉन्च करे हैं क्योंकि कुछ स्टूडेंट आफ्टर ट्वेल्थ ही प्रिपरेशन स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, तो यदि आप प्लस में जाते हैं तो प्लस में हमारी वन ईयर की फीस कितनी है, forty nine thousand five hundred. After discount fees हो जाएगी forty four thousand five hundred fifty rupees. But आपको इसके लिए क्या करना होगा, आपको अप्लाई करना होगा PA01। यदि आप ये कोड अप्लाई करते हैं PA01 तो इससे बेटा जी आपको टेन परसेंट का ऑफ मिलेगा। टू ईयर के लिए फीस है हमारी सेवेंटी टू थाउजेंड, और थ्री ईयर की फीस है नाइन्टी थाउजेंड। यदि आप मेरे साथ जुड़ते हैं तो टू ईयर की फीस हो जाएगी sixty four thousand eight hundred और थ्री ईयर की फीस हो जाएगी एट्टी वन थाउजेंड। ठीक है बेटा, चलिए अब देखिए हम बात करते हैं आइकॉनिक। आइकॉनिक में बेनिफिट क्या है? आइकॉनिक में आपको पर्सनल कोच मिलेगा, डेली मेंस की प्रैक्टिस होगी, स्टडी प्लानर रहेगा और पर्सनलाइज फीडबैक रहेगा। ठीक है, इसमें जो आपकी वन ईयर की फीस है वो है sixty nine thousand five hundred, after discount वो फीस हो जाएगी sixty two thousand five hundred fifty rupees. ठीक है, अब यदि उसी में हम देखते हैं कि ट्वेंटी फोर मंथ्स की आपकी फीस है वन लाख सेवन थाउजेंड और थ्री ईयर की फीस है one lakh forty one thousand. But यदि आप मेरे साथ जुड़ते हैं तो PA01 से आपकी फीस टू ईयर की हो जाएगी नाइन्टी सिक्स थाउजेंड और थ्री हो जाएगी वन लाख ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। ठीक है, अब देखिए Unacademy ने ऑप्शनल कोर्सेज की भी अलग से प्रिपरेशन स्टार्ट करा दी। यदि कोई स्टूडेंट केवल ऑप्शनल कोर्सेज के लिए एडमिशन लेना चाहता है तो उसमें ऑप्शनल कोर्सेज की वन ईयर की फीस है twenty seven thousand five hundred और आफ्टर डिस्काउंट की फीस हो जाएगी twenty four thousand seven fifty rupees. इसमें दो प्लान और हैं, टू ईयर्स का और थ्री ईयर्स का। वो इस वो आप अपने फाउंडेशन के अकॉर्डिंग देख सकते हैं कि आप क्या लेना चाहते हैं। देखिए the most competitive game UPSC CSE battle is here. ये आपका ट्वेंटी ऑफ दिसंबर का एग्जाम था जो आपका कंडक्ट हो चुका है। ठीक है, अब देखिए केवल सिक्स मंथ्स रह गए हैं UPSC CSE 2021 की प्रिपरेशन के लिए। ठीक है, यदि आप 2021 Prelims देना चाहते हैं तो जल्दी से आप जो बैचेस हमारे स्टार्ट हुए हैं, जैसे कि एक बैच हमारा फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर को स्टार्ट हुआ है, इसको आप जल्दी से ज्वाइन करें। ठीक है, ये बाइलिंगुअल बैच रहेगा। और देखिए कुछ बैच हमारे 2022 या 2023 को टारगेट रखते हुए बनाए गए हैं। ये आपके फोर्टीन ऑफ दिसंबर को स्टार्ट हुआ, ये भी फोर्टीन ऑफ दिसंबर को स्टार्ट हुआ है। बट आपको ध्यान रखना है, आप बैचेस कहीं भी लें बट आपको कोड अप्लाई करना होगा PA01। ठीक है, चलिए देखिए यदि आपने अभी तक मेरा Unacademy चैनल ज्वाइन नहीं करा है, जो स्टूडेंट फर्स्ट टाइम मेरे साथ जुड़े हैं तो जल्दी से Unacademy चैनल ज्वाइन करें। Unacademy अंडरस्कोर Pankaj Agarwal ये हमारा Telegram Channel नेम है। इससे जुड़ते ही आपको इतना बेनिफिट होगा कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। आपको डेली क्लासेस की पीडीएफ मिलेंगी, आपको कहीं भी इधर उधर क्लास सर्च करने की जरूरत नहीं है। हर क्लास का लिंक बिफोर थर्टी या फोर्टी मिनट्स पहले आपके पास दे दिया जाता है ताकि आप उसको टाइम पर, उसमें टाइम भी मेंशन होता है कि वो क्लास कितने बजे रहेगी। ठीक है बेटा, तो चलिए स्टार्ट करते हैं रैंकिंग ऑर्डर पार्ट वन। देखिए रैंकिंग ऑर्डर, देखिए रैंकिंग ऑर्डर एक ऐसा रीजनिंग का टॉपिक है जिससे लगभग एक क्वेश्चन तो आपका एग्जाम में एटलीस्ट भैया पूछा ही जाएगा। ठीक है, रैंकिंग ऑर्डर को मैं बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करूंगा और हाई तक ले जाऊंगा। ठीक है, डे वन क्लास में मैंने केवल स्टूडेंट्स को उस क्लास में इंटरेक्ट करके जोड़ने की कोशिश की है ताकि कुछ स्टूडेंट, देखिए हर स्टूडेंट का लेवल अलग होता है, किसी स्टूडेंट ने पहले रैंकिंग ऑर्डर पढ़ी होगी, कुछ स्टूडेंट ऐसे होंगे जो फर्स्ट टाइम रैंकिंग ऑर्डर पढ़ रहे होंगे। तो मुझे सभी स्टूडेंट को ध्यान में रखते हुए क्लासेस करनी होती है, लेकिन वो स्टूडेंट भी पेशेंस रखें जिन्होंने पढ़ रखा है, उनको डे टू, डे थ्री और डे फोर में बिल्कुल डिफरेंट क्वेश्चन मिलेंगे रैंकिंग ऑर्डर में करने के लिए। ठीक है, और जिन स्टूडेंट्स ने पहले रैंकिंग ऑर्डर पढ़ रखा है वो क्लास को भी, वो भी एंड तक देखेंगे कि आपको कुछ डिफरेंट क्वेश्चन मिलेंगे विद शॉर्ट ट्रिक मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि सर अरे सर रैंकिंग ऑर्डर ये तो हमें पहले से आता तो हम आज की क्लासेस कर देते हैं, ऐसा नहीं करना है बिल्कुल भी।
आपको पूरी क्लास एंड तक देखनी है, ठीक है। जैसा कि मैंने बताया मैं क्लास में लाइव नहीं होता हूं, लेकिन मैं चैट में देखता रहता हूं कि किस स्टूडेंट ने आंसर दिया, किसने कितने टाइम में दिया, ठीक है। तो चलिए रैंकिंग ऑर्डर का पार्ट वन स्टार्ट करते हैं। बड़ा ही अच्छा चैप्टर है ये। चलिए अब देखिए, जब भी बेटा जी हम रैंकिंग ऑर्डर की बात करते हैं तो इसमें आपके टू टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। एक तो बनता है मेनली फॉर रो, मतलब पंक्ति के लिए, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर ये फॉर्मूला लिखा है, इसे बाद में डिस्कस करूंगा, पहले बता दूं रो का मतलब क्या होता है। जब भी हम रो की बात करेंगे तो हमने माना कि एक पंक्ति है, इस पंक्ति का हमेशा हमें फेस बेटा कहाँ रखना होता है, नॉर्थ में। ये मैंने आपको डायरेक्शन में बताया होगा, सभी स्टूडेंट जानते हैं। यदि कोई रो है और उसका फेस नॉर्थ में है तो बेटा ये तो हो गया हमारा बेटा लेफ्ट हो गया, और ये बेटा हमारा क्या हो गया, राइट हो गया। आई थिंक इतनी बात सभी की समझ में आ गई होगी जो भी स्टूडेंट देख रहे होंगे। हमने माना कि एक रो है, ये उसका लेफ्ट हैंड है और ये उसका राइट हैंड है, ठीक है। तो इसका मतलब यदि इस रो का फेस नॉर्थ में है तो ये लेफ्ट हो गया, राइट हो गया। अब एक स्टूडेंट है, ठीक है, एक स्टूडेंट है वो आपका लेफ्ट से वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, लेफ्ट से वो सिक्स प्लेस पर है, और वही स्टूडेंट राइट से one two three four five six और सेवन, राइट से सेवन प्लेस पर है। अब आपसे ये पूछा जाए कि भैया इस रो में टोटल नंबर कितने होंगे, तो सामान्यतः हमारे मन में क्या आता है, लेफ्ट की वैल्यू कितनी है सिक्स और राइट की वैल्यू कितनी है सेवन, इन दोनों को जोड़ दो तो आंसर आ जाएगा थर्टीन। लेकिन ये थर्टीन आंसर हमारा गलत है। गलत क्यों? आप देखो काउंट करते हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह, लेकिन स्टूडेंट इसमें कितने हुए, बारह हुए। रीजन क्या है, आपने इस व्यक्ति को एक बार लेफ्ट से भी काउंट करा और इसी व्यक्ति को एक बार आपने राइट से भी काउंट करा। व्यक्ति एक है लेकिन काउंट दो बार हो रहा, तो फॉर्मूला क्या बन जाता है, left plus right minus one, तो थर्टीन माइनस वन कितना हो जाएगा, ट्वेल्व। आई थिंक ये पहला फॉर्मूला समझ में आ गया होगा। देखिए रैंकिंग ऑर्डर में यदि आपको ये फॉर्मूला समझ में आ गया, माइनस वन का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, तो रैंकिंग ऑर्डर में आपका कोई भी सवाल गलत नहीं होगा, क्योंकि लगभग रैंकिंग ऑर्डर के 60 से 70 परसेंट क्वेश्चन या कहें ऑलमोस्ट 90 परसेंट क्वेश्चन इसी फॉर्मूले पर बेस्ड है। मतलब मेन फॉर्मूला यही रहेगा, बाकी जैसे कि आगे बढ़ते जाएंगे तो मैं और फॉर्मूले बताता रहूंगा, लेकिन मेन कॉन्सेप्ट यही रहेगा। यदि केवल एक व्यक्ति की किसी पंक्ति में बात हो रही है, है ना, और उसका आपके पास लेफ्ट से भी स्थान है, राइट से भी स्थान है, तो सिंपल बेटा जी आपको क्या करना है, टोटल नंबर के लिए क्या करेंगे, मैं हिंदी में भी लिख देता हूं, टोटल नंबर बराबर क्या हो जाएगा, बाएं से स्थान प्लस दाएं से स्थान माइनस वन। यदि किसी को लेफ्ट या राइट में प्रॉब्लम है, अदरवाइज वैसे लेफ्ट और राइट में प्रॉब्लम नहीं होती, दाएं बाएं में प्रॉब्लम होती है, तो लेफ्ट का मतलब होता है बायां, राइट का मतलब होता है दायां। यदि किसी स्टूडेंट को इंग्लिश में समझ में नहीं आ रहा तो मैंने नीचे लिख दिया टोटल नंबर बराबर क्या हो जाएगा, बाएं से वैल्यू प्लस दाएं से वैल्यू माइनस वन। अच्छा, लगभग हर स्टूडेंट के रैंकिंग ऑर्डर का पहला टाइप समझ में आ गया वो ये था फॉर रो के लिए, जब हम भैया बात कर रहे हैं पंक्ति के लिए, ठीक है। अब एक टाइप के क्वेश्चन और बनते हैं जो होते हैं क्लास के लिए। नोटबुक और पेन साथ में रख के बैठो क्योंकि हर क्वेश्चन आज कैलकुलेशन का रहेगा। मैंने क्वेश्चन बेसिक से लेकर हाई लेवल तक के बनाए हैं डे वन भी, ठीक है। स्टार्टिंग के एक दो क्वेश्चन आपको ऐसे लगेंगे अरे सर बहुत ही तो लो लेवल है, इतना नहीं बेटा, बिल्कुल हमें मुझे स्टार्टिंग से एक एक स्टूडेंट को जोड़ना होता है जो क्लास हमारी देख रहा है, ठीक है। चलिए, तो आई थिंक रो वाला सभी के समझ में आ गया होगा कॉन्सेप्ट। अब बढ़ते हैं फॉर क्लास के लिए। यदि रैंकिंग ऑर्डर में हम क्लास की बात करते हैं तो भैया सभी स्टूडेंट जितने भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं वो जानते होंगे कि क्लास में हमारा लेफ्ट और राइट नहीं होता है। क्लास में क्या होता है, टॉप और बॉटम होता है। इसका मतलब यदि ये कोई क्लास है, मैं लिख देता हूं, यदि कोई क्लास है तो इसमें यदि किसी स्टूडेंट की पोजीशन होगी तो कहां से होगी, टॉप से होगी, या पोजीशन होगी तो कहां से होगी, बॉटम से होगी। टॉप को बोलते हैं प्रारंभ और बॉटम को बोलते हैं अंत। इसको हिंदी में ध्यान रख लेना। या प्रारंभ की जगह कभी-कभी वो लिख देता है शिखर से, और अंत की जगह लिख देता है कभी-कभी वो आपको क्या नीचे से, या शिखर से होगा या शीर्ष से होगा। मैंने टॉप के सिनोनिम बता दी हिंदी में, या तो प्रारंभ लिखा होगा या शिखर रखा होगा या शीर्ष लिखा होगा, और बॉटम को क्या बोलेगा, या तो अंत से बोलेगा या नीचे से बोलेगा, ठीक है। जो रो के लिए फॉर्मूला था वही क्लास के लिए फॉर्मूला है, लेकिन क्या हो जाएगा, टोटल नंबर बराबर, इसका मतलब कुल योग बराबर, टॉप का मतलब क्या है, प्रारंभ से स्थान प्लस अंत से स्थान माइनस वन। फॉर्मूला वही रहेगा, केवल लेफ्ट और राइट के प्लेस पर क्या हो जाएगा, टॉप या बॉटम हो जाएगा। जैसे देख लेते हैं, ये कोई क्लास है, उसने बोला राम का प्रारंभ से सत्रहवां स्थान है और राम का अंत से बीसवां स्थान है, तो टोटल नंबर क्या हो जाएंगे फॉर्मूले से, top plus bottom minus one. Top कितना है सत्रह, बॉटम कितना है ट्वेंटी माइनस वन, सेवनटीन और ट्वेंटी कितना हो गया थर्टी सेवन माइनस वन, तो आंसर कितना आ जाएगा थर्टी सिक्स आ जाएगा। मैं एक बात और सभी स्टूडेंट्स को भैया ध्यान से बता दूं, ये जो माइनस वन है ये रैंकिंग ऑर्डर के हर क्वेश्चन को गलत करने की क्षमता रखता है, केवल माइनस वन। तो इसीलिए किसी भी क्वेश्चन में माइनस वन का बहुत महत्व होता है। तो आपको प्रॉपर मेथड से ही टॉप बराबर टोटल नंबर बराबर top plus bottom minus one लिख के सॉल्व करना है। यदि आपने शॉर्ट ट्रिक करने की कोशिश करी तो ये माइनस वन आपका पूरा आंसर गलत करा देगा। ठीक है, और एक बात मैं बताता हूं, आई थिंक ये तो सभी की समझ में आ गया होगा स्लाइड को क्लियर करके। ठीक है, जब भी हम रैंकिंग ऑर्डर के क्वेश्चन और इसके आंसर की बात करेंगे तो इसमें चार विकल्प आते हैं, आप सभी को पता होगा एग्जाम में। यदि सपोज करिए किसी क्वेश्चन का आंसर 20 है तो आपको उत्तर में 19, 20 और 21, मतलब एक घटा हुआ एक बढ़ा हुआ जरूर मिलेगा। तो इसीलिए माइनस वन का प्रयोग बहुत ध्यान से करना है। यदि किसी स्टूडेंट ने माइनस वन का प्रयोग करना रैंकिंग ऑर्डर में सीख लिया, उसे यह समझ में आ गया कि कब माइनस वन करना है कब नहीं करना है, तो उसका कभी कोई सवाल गलत नहीं हो सकता। इस बात को बिल्कुल मैं शत प्रतिशत निश्चित होकर कह सकता हूं, क्योंकि जिस विद्यार्थी को यह समझ में आ गया कि हाँ हमें माइनस वन करके घटाना है या प्लस वन करके जोड़ना है, इसका मतलब उसका कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है। ठीक है, तो चलिए प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आई थिंक यहां तक सभी को समझ में आ गया होगा जो मैंने अभी तक बताया कि फॉर रो और क्लास के लिए फॉर्मूला आपकी एक ही, एक ही रहेगा। यदि पंक्ति है तो left plus right minus one कर देंगे, और यदि क्लास है तो top plus bottom minus one कर देंगे। ठीक है भैया, चलिए तो स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल बड़े ध्यान से करना है, ये लीजिए क्या कह रहा है, तीस छात्रों की एक कतार, कतार का मतलब क्या है, पंक्ति है। तीस छात्रों की कतार में अंजू का क्रम प्रारंभ से तेरहवां है, तो बताइए अंत से उसका क्रम क्या होगा। प्रॉपर फॉर्मूला लिख के सॉल्व करो, जल्दी मत करना वरना गलत हो जाएगा। बिल्कुल प्रॉपर फॉर्मूला लिख के जो आज की क्लास है हर क्वेश्चन का फॉर्मूला लिखो और उसे सॉल्व करो। यदि आपने जल्दी करने की कोशिश करी कि आपने बोला अरे ये तो बेसिक क्वेश्चन है मैं इसको वर्बली कर लूंगा, तो लगभग क्वेश्चन गलत होने के चांसेस ज्यादा हैं। और जैसा कि आप सभी जानते हैं भैया कि रैंकिंग ऑर्डर एक ऐसा चैप्टर है जिसमें माइनस वन और प्लस वन की के अंतर से ऑप्शन जरूर दिए जाते हैं, जैसे सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस। अब देखिए कोई भी विकल्प होगा तो उसमें आपका फॉर्मूला चेंज हो जाएगा। देखिए देखते हैं फॉर्मूले से क्या रहेगा। देखिए आज की क्लास जिस स्टूडेंट ने प्रॉपर तरीके से देखी, एक एक क्वेश्चन को विद फॉर्मूला सॉल्व करा, उसका part two, part three, part four बड़ा स्ट्रॉन्ग और अच्छा होने वाला है। देखते हैं टोटल नंबर बराबर क्या हो जाएगा, लेफ्ट से पोजीशन प्लस राइट से position minus one. Total number कितने भैया हमारे, तीस। प्रारंभ का कह रहा है, अब प्रारंभ का मतलब लेफ्ट मान लो, या इसको क्लास से भी सॉल्व कर सकते हैं। अंजू का एक कतार में उसने बोला लेफ्ट से, इसका मतलब इसे टॉप या बॉटम भी लिख लो। टोटल नंबर बराबर क्या हो जाएगा, top plus bottom minus one. ठीक है, क्योंकि प्रारंभ और कतार अंत पंक्ति में भी हो भी सकते हैं, हो सकता है कि आपको लगे कि कैसे संभव है। तो क्या कह रहा है, प्रारंभ से तेरहवां है।
राइट से या बॉटम से वो पूछ रहा है, तो क्या हो जाएगा? थर्टी माइनस वन ट्वेल्व, तो थर्टी माइनस ट्वेल्व बराबर राइट से या बॉटम से, आंसर सेम ही आएगा। थर्टी माइनस ट्वेल्व कर देंगे एटीन, इसका मतलब राइट से या बॉटम से उसका आंसर क्या आएगा? अठारह में आएगा। अगर कुछ स्टूडेंट ने तीस में से तेरह घटा दिया होगा तो उनका उत्तर सत्रह आ रहा होगा, जो गलत है। भैया समझ में आ गया? चैट बॉक्स में लगभग मैं यदि आपके साथ में लाइव नहीं हूं तो मैं कोशिश ये करता हूं कि समय निकाल कर जो स्टूडेंट मेरी क्लास देख रहे हैं मैं उनके चैट बॉक्स में उनके आंसर जरूर देखता हूं डेली, लेकिन मैं कुछ कमेंट नहीं करता, अपने फोन से लॉगिन करके या लैपी से ऑन करके मैं देखता जरूर, ताकि मुझे ये पता चलता रहे कि कितने स्टूडेंट सिंसियर हैं, कितने स्टूडेंट अच्छे से क्वेश्चन करते हैं, कितने केवल फॉर्मेलिटी के लिए क्लास में आ रहे हैं। यदि आप वाकई में रीजनिंग अपनी स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो डेली मॉर्निंग नाइन एम की क्लास लीजिए, two P M UPSC CSE Hindi quiz पर जो मैं एमसीक्यूज करा रहा हूं उसकी क्लास लीजिए। आप सभी को पता है कि अब दो बजे केवल वो एमसीक्यूज होते हैं जो हमने मॉर्निंग में पढ़े होते हैं, उससे रिलेटेड क्वेश्चन। और चार बजे आप सभी को पता है कि रीजनिंग का मॉक टेस्ट चल रहा है। कुछ आई थिंक रीजनिंग के इसमें पांच मॉक टेस्ट कंप्लीट हो चुके हैं और कुछ स्टूडेंट की परफॉर्मेंस इतनी अच्छी हुई है। आई थिंक एक स्टूडेंट का एक दो स्टूडेंट ऐसे हैं जो पहले बॉटम पे रहते हैं, फिर एक साथ टॉप में आ गए, फिर टॉप पे रहते हैं, फिर वो पोजीशन मेंटेन भी कर रहे हैं। ठीक है बेटा, तो आप सभी से मैं यही कहूंगा कि उस टेस्ट को जरूर दीजिए। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। देखिए क्या कह रहा है, एक पंक्ति में रमन का प्रारंभ से पंद्रहवां तथा अंत से ग्यारहवां स्थान है, उस पंक्ति में कितने लोग हैं? देखिए बड़े साधारण से सवाल रखे हैं मैंने स्टार्टिंग में, ताकि आपको चैप्टर से जोड़ा जा सके। देखिए पहले सबसे पहले हमें क्या होता है, एक चैप्टर के बारे में कुछ पता होना चाहिए, जैसे कि मैंने आपको रैंकिंग ऑर्डर के बारे में बताया। फिर यदि मैं पहला और दूसरा क्वेश्चन ही आपको ऐसा दे दूं कि आपकी समझ में ना आए तो फिर आपका क्या होगा, चैप्टर में इंटरेस्ट नहीं रहेगा पढ़ने में। ठीक है, तो ये अध्यापक से अध्यापक वेरी करता है कि वो अपने क्लास में स्टूडेंट को किस प्रकार से जोड़ना चाहता है। मेरा जोड़ने का टारगेट क्या रहता है, पहले मैं आपको बेसिक बताता हूँ, फिर बेसिक ही क्वेश्चन देता हूँ ताकि आपको उसमें इंटरेस्ट आने लगे, फिर धीरे धीरे क्वेश्चन का लेवल बढ़ता जाता है। ठीक है भैया, तो देखिए बड़ा साधारण सा सवाल है। वो क्या कह रहा है, पंक्ति में कुल लोग पूछ रहा है, तो इसका मतलब टोटल नंबर पूछ रहा है। प्रारंभ से मतलब टॉप, प्रारंभ का मतलब लेफ्ट मान लो या टॉप मान लो प्लस बॉटम मान लो माइनस वन, या दूसरा फॉर्मूला लिख लो इसका, एक ही बात रहेगी, left plus right minus one. अब क्या कह रहा है, प्रारंभ से पंद्रहवां है, अंत से कितना है, ग्यारहवां है, माइनस वन, ग्यारह माइनस वन कितना हो गया, ग्यारह माइनस वन दस, तो पंद्रह और दस कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। यदि आपने छब्बीस आंसर दिया है तो इसका मतलब आप कहीं ना कहीं फॉर्मूला लगाना भूल गए हैं। पंद्रह और ग्यारह छब्बीस होते हैं, लेकिन आपको माइनस वन का ध्यान रखना है, इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ऑप्शन में एक ज्यादा और एक कम जरूर मिलेगा। जैसे कि पच्चीस आंसर था तो चौबीस भी है, छब्बीस भी है, सत्ताईस भी है। ठीक है भैया, तो आप सभी की समझ में लगभग आ गया होगा जो मैं पढ़ा रहा हूं यहाँ तक। देखिए एक एक क्वेश्चन को बड़े अच्छे से करना है, बहुत मन से करना है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
देखिए इस क्वेश्चन से हर क्वेश्चन अब आपका थोड़ा ट्रिकी होता जाएगा, लैंग्वेज बदलती जाएगी, ध्यान से करना है। एक पंक्ति में 80 व्यक्ति हैं, राज बाएं से 10वें स्थान पर है, राज व मनु के मध्य 17 व्यक्ति हैं, मनु का दाएं से क्या स्थान होगा। अब यहां से ट्रिक वाले क्वेश्चन स्टार्ट हो चुके हैं। दो क्वेश्चन मैंने केवल इसलिए बताए थे ताकि मैं आपको क्लास में जोड़ के रख सकूं। ठीक है भैया, करिए इसे सॉल्व। पहले आप करिए, आपको एक मिनट का समय देता हूं, फिर मैं इस क्वेश्चन को मैं कराऊंगा। ठीक है भैया, क्योंकि हर क्वेश्चन डिफरेंट है, तो पहले आप प्रैक्टिस करिए फिर मैं बताता हूं। देखिए इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हैं, लगभग आंसर सभी का आ जाएगा, लेकिन प्रॉपर मेथड क्या है वो मैं आप सभी को बताऊंगा। ध्यान से पढ़िएगा, राज बाएं से 10वें स्थान पर है, राज व मनु के मध्य 17 व्यक्ति हैं, मनु के मध्य, ठीक है, मनु सत्रहवां नहीं है, मध्य में 17 व्यक्ति हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, जल्दी से, एक मिनट का समय है। मेरी कोशिश ये रहती है कि रिकॉर्डेड क्लास, प्रीमियर क्लास में भी आपको इस तरह से पढ़ाया जाए ताकि आपको क्वेश्चन को हल करने का समय मिल सके। अदरवाइज आपको ये लगेगा कि सर खुद से पढ़ा रहे हैं, सर को पता ही नहीं है कि हम अभी सॉल्व कर पाए हैं या नहीं कर पाए, केवल सर को पढ़ाने से मतलब है। बट ऐसा नहीं है मेरी क्लास में बिल्कुल भी। मेरी कोशिश ये रहती है कि हर स्टूडेंट को समय मिले। चलिए देख लेते हैं कितने हैं टोटल भैया हमारे, 80 हैं। मैं यहाँ लिख लेता हूँ, है ना, ये 80 हो गए। अगर राज बाएं से 10वां है तो राज यहाँ कहीं होगा और लेफ्ट से कितना है, ये 10 है। अब अगर राज व मनु के मध्य में 17 है तो मनु यहाँ होगा। अब देखिए उसने क्या बोला, मध्य में 17 है, इसका मतलब मनु का लेफ्ट से कितना स्थान होगा, 10 और 17 27 और एक 28 होगा मनु। यदि आपने सत्ताईस सत्ताईस लगाया तो वो गलत लगाया है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, टोटल नंबर बराबर left plus right minus one, total number कितने हो गए 80, लेफ्ट से कितना है वो 28, राइट से फाइंड आउट करना है 28 माइनस वन ट्वेंटी सेवन, तो 80 माइनस ट्वेंटी सेवन करेंगे तो कितना आ जाएगा राइट बराबर 53। अब देखिए आप ये सोच रहे होंगे सर हमने तो 10 और 17 जोड़कर 80 में से घटा दी, हमारा आंसर फिर भी तिरपन आया। आंसर तिरपन आया, लेकिन वो गलत मेथड है। प्रॉपर मेथड क्या है, आप उसकी पहले लेफ्ट से कंफर्म वैल्यू फाइंड आउट करो। जैसे हो सकता है किसी क्वेश्चन में वो यही पूछ ले कि मनु का बाएं से स्थान क्या है, तो आपका आंसर क्या आ रहा है 27, जबकि है कितना 28। तो समझ में आ गया सभी के। एक बार मैं फिर से बता देता हूं, पंक्ति में 80 स्टूडेंट थे, राज बाएं सिरे से 10वां है और राज व मनु के मध्य में 17 स्टूडेंट हैं। यदि मध्य में 17 है तो 10 और 17 27 और एक मनु खुद हो गया, इसका मतलब मनु का लेफ्ट से कितना हो गया 28 हो गया। तो टोटल नंबर बराबर left plus right minus one, अस्सी बराबर क्या हो जाएगा twenty eight plus right minus one. Right से फाइंड आउट करना, दाएं से पूछ रहा है ना, तो दाएं बराबर कितना हो जाएगा 53 हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर थर्ड सभी की समझ में आ गया होगा। इसी प्रकार से आपको भी बनाकर करना है प्रॉपर। मैं बेटा फिर से कह रहा हूं, आज की क्लास को प्रॉपर तरीके से सॉल्व कर लीजिए, कल की क्लास बहुत इजी हो जाएगी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए, एक पंक्ति में सत्तर व्यक्ति हैं, रंजीत बाएं से बारहवें स्थान पर है, रंजीत व मयंक के मध्य चौदह व्यक्ति हैं, मयंक का बाएं से क्या स्थान होगा? ध्यान से पढ़ना है सवाल। एक पंक्ति में सत्तर व्यक्ति हैं, रंजीत बाएं से बारहवें स्थान पर है, रंजीत व मयंक के मध्य चौदह व्यक्ति हैं, तो मयंक का बाएं से, इसका मतलब मयंक का वो बाएं से स्थान पूछ रहा है। ठीक है भैया, करिए सॉल्व इसे। चलिए देख लेते हैं कितने व्यक्ति हैं भैया, सत्तर हैं, लिख लिए। रंजीत बाएं से कितना है? बारह है, लिख लिया। रंजीत व मयंक के मध्य कितने हैं भैया, कितने होगा? चौदह। अब मयंक का बाएं से पूछ रहा है, आपकी विधि से बारह और चौदह कितना आना चाहिए? छब्बीस आना चाहिए, लेकिन मध्य में चौदह है, इसका मतलब बारह प्लस चौदह प्लस वन, तो आंसर क्या होगा? सत्ताईस होगा। तो आंसर डी होगा, इनमें से कोई नहीं। समझ में आ गया? हो सकता है आपका छब्बीस आंसर आ रहा हो लेकिन आपने डी टिक करा हो, लेकिन इस केस में डी आंसर होगा लेकिन सत्ताईस आंसर होगा, क्योंकि बारह रंजीत है, मध्य में चौदह है, छब्बीस और एक मयंक खुद हो गया, तो मयंक कितना हो गया बाएं से? सत्ताईसवां हो गया। सभी की समझ में आ गया? जैसा कि मैं लास्ट प्रश्न में आपसे कह रहा था, अगला प्रश्न मैंने उसी प्रकार से बनाया है। ठीक है भैया, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए क्या कह रहा है, एक पंक्ति में पिचहत्तर व्यक्ति हैं, राजू दाएं से तेरहवां है, राजू व गीता के मध्य उन्नीस व्यक्ति हैं। ठीक है, गीता का बाएं सिरे से क्या स्थान होगा? इस क्वेश्चन को ध्यान से करेंगे।
जल्दी से करिए क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए क्या कह रहा है, एक पंक्ति में कितने व्यक्ति हैं? पिचहत्तर। मैं यहाँ बना देता हूँ उसका ग्राफ। सेवेंटी फाइव है। राजू दाएँ से तेरहवां है तो राजू इस पॉइंट पर आ गया और ये कितना दाएँ से तेरहवां। अब कह रहा राजू व गीता के मध्य उन्नीस है, इसका मतलब गीता यहाँ पर होगी क्योंकि तभी उन्नीस मध्य में संभव है। ठीक है, तो गीता का बाएँ से, तो पहले हम गीता का दाएँ से स्थान प्राप्त करें तो thirteen plus nineteen plus one कितना हो गया? उन्नीस और एक बीस और उन्नीस और एक बीस, बीस और तेरह तैतीस। इसका मतलब गीता दाएँ से कितने पर हो गई? तैतीसवें स्थान पर हो गई। अब इसको सॉल्व कर लो, टोटल नंबर बराबर क्या हो जाएगा? ठीक है, टोटल नंबर बराबर क्या हो जाएगा? Left plus right minus one. Total number कितने हैं? पिचहत्तर। लेफ्ट से वैल्यू फाइंड आउट करनी है, राइट से कितनी है? Thirty three minus one. Thirty three minus one कितना हो गया? Thirty two. Seventy five minus thirty two बराबर left, five minus two three, seven minus three four. तो लेफ्ट बराबर कितना आंसर आ जाएगा? फोर्टी थ्री आ जाएगा। समझ में आ गया बेटा? माइनस वन का हर क्वेश्चन में ध्यान रखना है, वरना जितने भी सवाल हैं सबके आंसर आपके गलत आ रहे होंगे। देखिए राजू दाएँ से कितना है? तेरहवां है। राजू और गीता के मध्य उन्नीस व्यक्ति हैं, इसका मतलब मध्य में उन्नीस है, तो गीता बीसवीं हो गई, तेरह और बीस तैतीस, इसका मतलब गीता दाएँ से तैतीसवें स्थान पर हो गई। अब वो बाएँ से स्थान पूछ रहा है, इस वाले फॉर्मूले को लगा दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है बेटा, चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। देखिए इसको ध्यान से करिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स जो मैं समझाना चाह रहा हूं वो इस क्वेश्चन में बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। एक पंक्ति में पचास व्यक्ति हैं, गोपाल दाएँ से अठारहवें स्थान पर है, गोपाल व मनोज के मध्य दस व्यक्ति हैं, मनोज का बाएँ से क्या स्थान होगा? जिस स्टूडेंट का ये आंसर आ गया क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसका मतलब उसकी समझ में रैंकिंग ऑर्डर का बेसिक आ गया थोड़ा, जो मैं समझाना चाह रहा था। करिए क्वेश्चन नंबर सिक्स।
गलत नहीं होना चाहिए, चाहे एक मिनट अधिक लगे। कोशिश तो मैं यही करता हूं कि आपको एक से डेढ़ मिनट प्रॉपर दे पाऊं, लेकिन क्योंकि लाइव क्लास में और रिकॉर्ड में थोड़ा सा अंतर आ जाता है, इसलिए कभी एक मिनट हो सकता है, कभी डेढ़ मिनट हो जाए। करिए, ध्यान से करना है, गलत हो गया तो प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन इस क्वेश्चन को समझाने के बाद फिर आपसे गलती नहीं होगी, इतना मैं जानता हूं। जब मैं इस क्वेश्चन को एक बार आपको समझा दूंगा फिर आपसे गलती नहीं होगी। चलिए देखिए, आप सभी ने सॉल्व कर लिया होगा। आई थिंक जितना मैं आपको जानता हूं, अठारह और दस अट्ठाईस, अट्ठाईस और एक उनतीस, ठीक है। तो पचास माइनस यदि आप अट्ठाईस करते हैं तो बाईस आपका आंसर आ रहा होगा, है ना। लेकिन वो आंसर गलत है, मैं बता देता हूं क्यों। ये पचास व्यक्ति हो गए, गोपाल दाएं से अठारहवें स्थान पर है, यहां लिख लो गोपाल, और ये हो गया दाएं से अठारहवां। गोपाल व मनोज के मध्य कितने हैं? दस हैं। तो अठारह दस अट्ठाईस और एक उनतीस, इसका मतलब मनोज दाएं से उनतीसवां हो गया। अब टोटल नंबर बराबर क्या हो गया? Left plus right minus one. तो टोटल नंबर कितने? पचास। लेफ्ट से फाइंड आउट करना, राइट से करना है उनतीस माइनस एक, उनतीस माइनस एक हो गया अट्ठाईस, तो पचास माइनस अट्ठाईस बराबर आ गया बाईस। लेकिन आप कहेंगे सर बाईस गलत क्यों है? बाईस इसलिए गलत है भैया, देखो, क्योंकि टोटल कितने हैं? पचास हैं, है ना। अब गोपाल दाएं से कितना है? गोपाल दाएं से अठारह है। अब मनोज और गोपाल के मध्य दस है, इसका मतलब भैया मनोज इधर भी हो सकता है और मनोज इधर भी हो सकता है, क्योंकि मध्य में दस तो दोनों तरफ हो सकते हैं ना। इसका मतलब इस क्वेश्चन में मनोज की दो स्थिति बन गई, एक स्थिति तो बन गई ये वाली और एक बन गई ये वाली, क्योंकि दस इधर भी हो सकते हैं, देखो दस हो सकते हैं ना, अठारह है, और दस इधर भी हो सकते हैं। इसका मतलब आंसर क्या आएगा इसका? ज्ञात नहीं कर सकते। जिस स्टूडेंट का क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर डी आया है, इसका मतलब वो क्वेश्चन को समझने लगा है अच्छे से धीरे धीरे। ठीक है भैया, क्लियर? आए थे कि यहां तक तो किसी को कोई डाउट नहीं होगा, जैसा कि मैं आपको बताना चाह रहा हूं। बताइए जल्दी से, इसका मतलब क्या है? ज्ञात नहीं कर सकते। आई थिंक सभी की समझ में आ गया होगा क्वेश्चन नंबर सिक्स। इससे पहले वाले यदि आप क्वेश्चन बाद में देखेंगे जब क्लास कंप्लीट हो जाएगी तो आप देख सकते हैं कि उसमें हमेशा वो दूसरा व्यक्ति उसके अपोजिट साइड में ही आएगा, दूसरी साइड पॉसिबल ही नहीं था। लेकिन इसमें मनोज की दो स्थिति बनना संभव है, इसका मतलब आंसर क्या आ जाएगा? डी, ज्ञात नहीं कर सकते या C and D can't be determine. ठीक है, चलिए।
क्वेश्चन नंबर सेवन ध्यान से करिए, क्या कहना चाह रहा है। एक कतार में 21 बच्चे उत्तर की ओर मुंह करके खड़े हैं। उसने पहले ही बता दिया कि नॉर्थ में फेस है। नितिन शिखा के दाईं ओर तीसरा है, शिखा दाएं सिरे से नौवीं है, नितिन का बाएं सिरे से कौन सा स्थान होगा? करिए भैया इस सवाल को, ठीक है, बड़ा ध्यान से करना है, गलत ना हो जाए। और लगभग हर स्टूडेंट की समझ में वो सवाल आ रहे होंगे जो मैं कराना चाह रहा हूं, ठीक है भैया, क्योंकि मुझे पता है कि मुझे पता है कि स्टूडेंट को क्या डिलीवर करना है बेसिक के लिए, ठीक है भैया। और जो स्टूडेंटों को लग रहा है कि सर बेसिक बहुत इजी क्वेश्चन है, वो कल की क्लास में आएगा, बिल्कुल डिफरेंट और अच्छे क्वेश्चन मिलेंगे विद शॉर्ट ट्रिक मिलेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन को जल्दी से आप सभी बताइए कि क्या आंसर होगा। एक कतार में 21 बच्चे उत्तर की ओर मुंह करके खड़े हैं, नितिन शिखा के दाईं ओर तीसरा है, शिखा दाएं सिरे से नौवीं है, नितिन का बाएं सिरे से कौन सा स्थान होगा? बड़ा ही सरल और अच्छा सवाल है। एक मिनट का समय मैं आपको लगभग कोशिश करता हूं कि हर प्रश्न में दूं, एक मिनट से ज्यादा का नहीं दे, दे सकता, क्योंकि कुछ स्टूडेंट को लगेगा कि सर हम सॉल्व कर लिया, आप बता ही नहीं रहे हैं। और बेटा morning nine A M, two P M और फोर पी एम, इन तीनों टाइमों को चाहो तो रिमाइंडर सेट कर लो, क्लास लेनी ही लेनी ही मस्ट है। चलिए देखते हैं कितने स्टूडेंट हैं टोटल भैया, ट्वेंटी वन, ये हमने बना लिए ट्वेंटी वन। क्या कह रहा है, एक कतार में इक्कीस बच्चे हैं, उत्तर की ओर मुंह करके खड़े हैं, नितिन शिखा के दाईं ओर तीसरा है, लेकिन अभी पता नहीं है किधर है। शिखा दाएं से नौवें स्थान पर है, तो हमने यहां बना ली शिखा, ये दाएं से कितने पर हो गई, नौवें पर हो गई। अब नितिन शिखा के दाएं तीसरा, तो शिखा का पहला दायां, दूसरा दायां और तीसरा दायां, इसका मतलब यहां आ जाएगा नितिन। अब ये दाएं से तीसरा है तो इसका मतलब इसकी पोजीशन कौन सी हो गई, आठ सात छह। इसका मतलब नितिन दाएं से कितने स्थान पर हो गया, छठे पर हो गया, क्योंकि शिखा का दायां इधर ही तो होगा, इसका मतलब सेम साइड में ही आएंगे तो घटा देंगे। इसका मतलब ये आठवीं, ये सातवीं, ये छठी पोजीशन होगा। इसको सॉल्व कर लो। टोटल नंबर बराबर left plus right minus one. Total number कितने, इक्कीस लेफ्ट से फाइंड आउट करनी है, राइट से कितनी है, सिक्स माइनस वन, तो इक्कीस सॉरी लेफ्ट बराबर हो जाएगा ट्वेंटी वन माइनस फाइव, तो इक्कीस माइनस पांच कितना हो जाएगा, सोलह। इसका मतलब आंसर क्या आएगा, सोलहवां।
समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से बता देता हूं, मुझे पता है कि कहां पर रिपीट करना है कहां पर नहीं करना है, देख लीजिए। देखिए उसने बोला एक पंक्ति में 21 विद्यार्थी हैं, ठीक है। आगे उसने बोला कि नितिन जो था वो शिखा के दाईं ओर तीसरा है, लेकिन शिखा दाएं सिरे से नौवें स्थान पर है, तो शिखा दाएं सिरे से नौवें स्थान पर आ गई है। अब हमें पता है कि नितिन शिखा के दाएं तीसरा होगा, तो शिखा का राइट इधर ही तो होगा। इसका मतलब ये पहला राइट, ये दूसरा राइट, ये तीसरा राइट। इसका मतलब नाइन में से थ्री लेस कर देंगे तो नितिन की राइट से कितनी आ गई, छठी पोजीशन आ गई, ठीक है। तो इस फॉर्मूले को अप्लाई कर दो, टोटल नंबर बराबर left plus right minus one. Total number कितने, इक्कीस, लेफ्ट से वैल्यू फाइंड आउट करनी है, राइट से कितनी थी सिक्स, अब सिक्स में से हमने घटा लिया एक फाइव, ठीक है। ट्वेंटी वन माइनस फाइव कितना हो जाएगा सिक्सटीन, तो आंसर क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा सोलह, ठीक है भैया, समझ में आ गया। चलिए अगले प्रश्न की ओर अग्रसर होते हैं। क्वेश्चन नंबर एट ध्यान से पढ़िएगा। चालीस स्टूडेंट की एक पंक्ति में जब नितिन को, ध्यान से, चालीस स्टूडेंट की एक पंक्ति में जब नितिन को उसके दाईं ओर आठ स्थान खिसका दिया जाता है, मतलब राइट एट ले गए, तो दाएं से वो बाईसवां हो गया, है, हो, दाएं से अंत से बाईसवां हो जाता है। उस पंक्ति में उसका वास्तविक स्थान बाएं अंत से क्या होगा? इसका मतलब उसकी पुरानी पोजीशन पूछ रहा है लेफ्ट से। तो भैया करिए सवाल को, बड़ा अच्छा सवाल है। और लगभग ये जो क्वेश्चन नंबर मैंने फोर्थ से या थर्ड से स्टार्ट करें वो सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं, लेकिन मैं उनमें डेटा और वो चेंज कर देता हूं, ठीक है। टाइप वही है जो मैं करा रहा हूं, ये टाइप ही एग्जाम में आपके आए हुए हैं। करिए भैया जल्दी से करिए क्वेश्चन नंबर एट, गलत नहीं होना चाहिए। एक मिनट का समय इसमें थोड़ा कम है, मैं डेढ़ मिनट का समय कर देता हूं, लेकिन मैं एक अंदाजन समय देता हूं, मुझे भी नहीं पता है कि एग्जैक्ट, कभी कभी एक मिनट में आंसर सॉल्व करने लगता हूं मैं डेढ़ मिनट में, लेकिन अंदाज मेरा एक रहता है कि एक मिनट हो गया इंटरेक्शन करते हुए आपसे। तो बड़े ध्यान से करना है, गलती की कोई जगह नहीं है भैया। हाँ, इसके बाद में फिर हम रो, रो वाले क्वेश्चन तो आज यहीं पर रखेंगे, फिर इसमें हम, हम क्लास वाले क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन से। तो बड़ा ही अच्छा सवाल है क्वेश्चन नंबर एट, थोड़ा सा ट्रिकी है, थोड़ा ध्यान आपको इधर उधर चलाना है इसमें अपना। चलिए आई थिंक अभी एक मिनट का समय नहीं हुआ है, कर लीजिए जल्दी से। केवल थोड़ा सा लैंग्वेज उसने घुमा दी है, है ना, उसने क्या करा, लैंग्वेज घुमा दी है केवल।
आई थिंक चलिए मैं इसको बता देता हूँ, ज्यादा समय नहीं लेते क्योंकि आपकी उत्सुकता बढ़ रही होगी सवाल का आंसर जानने के लिए। देखिए चालीस स्टूडेंट हैं, जब नितिन को हमने माना कि भैया स्टार्टिंग में नितिन यहां पर है, उसके दाईं ओर आठ स्थान खिसका दे, इसका मतलब दाईं ओर आठ ले गए तो दायां इधर होगा, कितना लेके आए, दाईं ओर आठ। तो इस पॉइंट पर आकर नितिन कितना हो गया दाएं से, बाईसवां ये दिया हुआ है, तो उसका स्थान दाएं अंत से बाईसवां हो जाता है। इसका मतलब ये वाला स्थान दाएं से बाईसवां हो गया। तो उस पंक्ति में उसका वास्तविक स्थान, अब देखिए वास्तविक स्थान तो ये माना जाएगा ना, क्योंकि हमने उसको यहीं से तो हटाया है, इसका मतलब ये वाला स्थान वो पूछ रहा है लेफ्ट से, तो ये वाला स्थान राइट से कितना हो गया, बाईस था, कितना शिफ्ट करा था आठ, तो ये वाला स्थान राइट से कितना हो गया, एक मिनट मैं कलर चेंज कर देता हूं, ये वाला दाएं से कितना हो जाएगा, बाईस प्लस आठ बराबर तीस। इसका मतलब ये स्थान दाएं से तीसवां हो जाएगा, क्योंकि भाई ये, ये वाला स्थान दाएं से कितना है, बाईसवां है, तो बाईस तो हम ये चलाएंगे और यहां तक आने के लिए आठ और चलाएंगे, तो बाईस और आठ कितना हो गया, तीस हो गया। अब इसको सॉल्व कर लो फॉर्मूले से, टोटल नंबर बराबर left plus right minus one, total number कितने हैं, चालीस हैं, लेफ्ट से वैल्यू कितनी है फाइंड आउट करनी है, राइट से कितनी है तीस माइनस एक, तीस माइनस एक कितना हो गया उनतीस, तो चालीस माइनस उनतीस बराबर लेफ्ट, तो लेफ्ट बराबर कितना आ जाएगा ग्यारह, ग्यारह विकल्प में है क्या, ऑप्शन यही दे रखा है ग्यारह। समझ में आ गया, बाईस में आठ जोड़ दिए तीस हो गए, चालीस में से तीस का मतलब उनतीस घटा देंगे, ग्यारह आंसर आ जाएगा। क्लियर, समझ में आ गया होगा लगभग सभी के। चलिए एक जल्दी से रिकैप कर देता हूं पूरे क्वेश्चन का, ठीक है। देखिए क्या कह रहा है, एक पंक्ति में चालीस स्टूडेंट थे, जब नितिन को उसके दाईं ओर आठ स्थान हम लेके गए तो वो दाएं अंत से कितना हो गया, बाईसवां हो गया। इसका मतलब हमने माना कि नितिन पहले यहां था, जब नितिन को दाएं यहां पर लेके आए तो यहां पर आके दाएं से कितना हो गया, बाईसवां हो गया। इसका मतलब ये वाला स्थान कितना हो जाएगा दाएं से, बाईस और आठ तीस, ये तीस आ गया। इसको फॉर्मूले से सॉल्व कर लेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा। समझ में आ गया। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। एक एक क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग और बहुत अच्छा है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए क्या कह रहा है, क्लास वाले क्वेश्चन आ गए। एक क्लास में पचास छात्र हैं, अजय का क्रमांक ऊपर से सत्रहवां है तथा रोहित का क्रमांक अजय से नौ क्रमांक ऊपर है। उस क्लास में अजय का क्रमांक अंत से क्या होगा, ध्यान से करना है। हाँ भैया, क्लास का क्वेश्चन है, इसमें क्रमांक दिया हुआ है, मध्य नहीं बोला है, इसको ध्यान से करेंगे हम। क्रमांक का मतलब क्या होता है, पोजीशन। भाई उसकी सत्रहवीं पोजीशन है, उसकी नौ पोजीशन उससे ऊपर है, मध्य में नहीं है, ऊपर है, क्रमांक है, केवल सीरियल नंबर ऊपर है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन करिए, फिर मैं इसे बताता हूं आप सभी को।
अब देखिए क्लास का फॉर्मूला तो वही था, टॉप बराबर क्या हो जाएगा, सॉरी टोटल नंबर बराबर टॉप प्लस बॉटम माइनस वन, और उसी का ध्यान रखना है आपको। जल्दी से कर लीजिए। एक क्लास में पचास छात्र हैं, अजय का क्रमांक ऊपर से सत्रहवां है तथा रोहित का क्रमांक अजय अजय से नौ क्रमांक ऊपर है। उस क्लास में अजय का क्रमांक अंत से क्या होगा? देखिए ये तो बड़ा साधारण सा सवाल है, केवल उसने घुमाने के लिए आपको दिया हुआ है। जो स्टूडेंट इसको पकड़ लेंगे वो बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज आंसर गलत आ जाएगा। चलिए मैं इसको बता देता हूं। टोटल कितने हैं? पचास। यहां साइड से लिख लें। अजय का क्रमांक प्रारंभ से कितना है? अजय का प्रारंभ से सत्रहवां है। रोहित का क्रमांक अजय से नौ क्रमांक ऊपर है, इसका मतलब रोहित ऊपर होगा तो रोहित यहां आ गया। आप सत्रह माइनस नौ कितना हो गया? इसका मतलब रोहित हो गया छठे क्रमांक पर। लेकिन वो पूछ क्या रहा है? उस क्लास में अजय का क्रमांक ही पूछ रहा है, इस वाले अजय का, रोहित का नहीं करना है। यदि आपने पचास माइनस छह कर दिया है तो वो गलत हो जाएगा भैया। हाँ सॉरी ये आठवां होगा, नौ ऊपर है ना तो ये आठवां होगा आपका, है ना, इसका मतलब ये आठवें पर हो गया। लेकिन सिंपल उसने अजय का पूछा तो क्या करेंगे, टोटल नंबर बराबर top plus bottom minus one, ठीक है। टोटल नंबर कितने हैं? पचास। अब देखिए अजय का टॉप से कितना है? सत्रह, और अजय का ही अंत से पूछा है, प्लस बॉटम माइनस वन, तो सत्रह माइनस वन कितना हो जाएगा? सोलह। तो पचास माइनस सोलह बराबर बॉटम, तो बॉटम बराबर कितना आ जाएगा? थर्टी फोर। तो ऑप्शन क्या आएगा? डी आएगा। क्वेश्चन को ट्रिक में घुमा दिया है उसने। यदि आपने रोहित का घटा दिया है तो आंसर गलत है। हाँ भैया, यदि आपने रोहित का आंसर निकाला है तो गलत आ जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया सभी के? क्योंकि उसने अजय का दिया है और अजय का ही आपसे पूछा है, रोहित को उसने केवल क्वेश्चन में पजल घुमाने के लिए आपको बता दिया है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। देखिए एक क्लास में तिरासी छात्र हैं, एट्टी थ्री। अनीता का क्रमांक अंत से चौबीसवां है तथा सुनीता का क्रमांक अनीता से सात क्रमांक नीचे है। उसको ध्यान से सुनिएगा। तथा सुनीता का क्रमांक अनी, अनीता के क्रमांक से सात क्रमांक नीचे है। उस क्लास में सुनीता का प्रारंभ से क्या होगा? अब देखिए क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी है, ठीक है, करिए इसे सॉल्व।
और ये क्वेश्चन नंबर टेन जल्दी से, ट्रिक के क्वेश्चन है, केवल लैंग्वेज को पढ़ना है, समझना है। जैसे कि लास्ट वाले क्वेश्चन में रोहित को बीच में लिया है, लेकिन पूछा किसका आ जाएगा। इसी प्रकार से इस क्वेश्चन को ध्यान से करेंगे। क्लास में तिरासी छात्र हैं, अनीता का क्रमांक अंत से चौबीसवां है तथा सुनीता का क्रमांक अनीता से सात क्रमांक नीचे है। उस क्लास में सुनीता का प्रारंभ से क्रमांक क्या होगा? एक एक क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है भैया। हाँ, यदि एक भी क्वेश्चन आपने प्रॉपर नहीं पढ़ा तो गलती होने के चांसेस रहेंगे। चलिए देखिए, एक क्लास में कितने छात्र हैं आपके? 83। क्या कह रहा है? अनीता का क्रमांक अंत से चौबीसवां है, इसका मतलब अनीता अंत से चौबीसवें स्थान पर है, तो हमने अनीता लिख ली। अब सुनीता का क्रमांक अनीता से सात क्रमांक नीचे, इसका मतलब सुनीता यहाँ कहीं होगी। इसका मतलब मैं चौबीस में से सात नंबर घटा दूं तो सुनीता का नंबर आ जाएगा नीचे से। ट्वेंटी फोर माइनस सेवन करोगे तो कितना आ जाएगा आपका? सत्रह। इसका मतलब सुनीता का अंत से कितना हो जाएगा? सत्रह। देखो सत्रह और सात कितने होते हैं हमारे? चौबीस होते हैं। अब इसको सॉल्व कर लो, टोटल नंबर बराबर क्या हो जाएगा? Top plus bottom minus one. Total number कितनी? Eighty three. टॉप की वैल्यू कितनी है हमारी? फाइंड आउट करनी है। बॉटम से कितना है? सत्रह माइनस एक, सत्रह माइनस एक कितना हो गया? सोलह। तो एट्टी थ्री माइनस सिक्सटीन बराबर टॉप, तो कितना हो जाएगा? थर्टीन सिक्सटी सेवन। इसका मतलब उसका आंसर क्या आ जाएगा? डी, इनमें से कोई नहीं। समझ में आ गया भैया? नोट कर लीजिए जल्दी से। देखिए अनीता का क्रमांक उसने अंत से हमें दिया, मैं एक बार फिर से बता देता हूं, अनीता का क्रमांक अंत से चौबीस दिया है। अब सुनीता का क्रमांक अनीता से सात क्रमांक नीचे, तो चौबीस में इसका मतलब रिवर्स करेंगे ना, नंबर नीचे आ जाएंगे क्योंकि यहीं से तो चल रहे हैं। चौबीस माइनस सत्रह कितना हो गया? इसका मतलब वो नीचे सत्रहवें स्थान पर होगी नीचे से। अब वो सुनीता का प्रारंभ से पूछ रहा है, उसको घटा के सॉल्व कर लीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए क्या कह रहा है। एक क्लास में पचास छात्र हैं, अमित का क्रमांक अंत से चौदहवां है तथा अमित व सुमित के मध्य सत्रह छात्र हैं। ध्यान से, तथा अमित व सुमित के मध्य सत्रह छात्र हैं। उस क्लास में सुमित का प्रारंभ से क्या प्रा, क्रमांक प्रारंभ से क्या होगा? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है।
करिए जल्दी से क्वेश्चन नंबर इलेवन भैया। चलिए देखते हैं। पचास छात्र हैं क्लास में, टोटल कितने? पचास यहाँ लिख लिए। अमित का अंत से कितना है? अमित का अंत से है चौदहवां। अब कह रहा है अमित व सुमित के मध्य सत्रह है, इसका मतलब सुमित ऊपर होगा, नीचे तो संभव नहीं है। मध्य में सत्रह है तो तो सुमित का अंत से कितना हो जाएगा? सुमित का अंत से fourteen plus seventeen plus one, क्या होगा? एक सुमित के लिए जोड़ दो, चौदह और सत्रह इकतीस और एक बत्तीस हो गया। अब इसको सॉल्व कर लो, सुमित का प्रारंभ से पूछ रहा है तो टोटल नंबर बराबर top plus bottom minus one, total number कितने हैं? पचास। टॉप से वैल्यू कितनी है फाइंड आउट करनी है, बॉटम से कितनी है? बत्तीस माइनस एक, बत्तीस माइनस एक उन्नीस, तो पचास माइनस इकतीस बराबर उन्नीस, पचास माइनस इकतीस बराबर टॉप, तो टॉप बराबर कितना आ जाएगा? उन्नीस। इसका मतलब सी आंसर आ जाएगा। यही तो होगा, सत्रह और चौदह इकतीस और एक बत्तीस, ठीक है। बत्तीस में से एक घटा दिए इकतीस, इसका मतलब पचास माइनस इकतीस करेंगे कितना आ जाएगा? उन्नीस आंसर आ जाएगा। क्योंकि उसने बोला है मध्य में सत्रह है, मध्य में सत्रह होने का मतलब क्या है भैया? ठीक है, कि वो अठारहवां होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। एक क्लास में अंजलि का क्रमांक प्रारंभ से नौवां है तथा अंजलि व अर्चना के मध्य बाईस छात्र हैं, ठीक है। उस क्लास में कितने छात्र और जोड़े जाएँ कि कुल छात्र पैंसठ हो जाएँ? बड़ा साधारण सा सवाल है, केवल एक लास्ट प्रैक्टिस के लिए आपको दे दिया है कि कैलकुलेशन देखते हैं कौन जल्दी से कर लेता है। जल्दी से करिए, फिर मैं इसका आंसर बताता हूं आप सभी को। थर्टी सेकंड के टाइम है, इसमें ज्यादा नहीं मिलेगा, सिंपल आपको ऐड करके घटाना है। चलिए सॉल्व हो गया होगा। अंजलि का भैया कितना है प्रारंभ से?
अंजलि का प्रारंभ से नौ, अंजलि व अर्चना के मध्य में कितने हैं? बाईस हैं, तो बाईस यहाँ का ही होंगे, ऊपर तो हो नहीं सकते। इसका मतलब अर्चना तक कितने हो गई? नौ प्लस बाईस प्लस एक, इसका मतलब बत्तीस स्टूडेंट हो गए यहाँ तक, बत्तीस हो गए ना, क्योंकि अंजलि तक नौ हो गई, बीच में बाईस है और एक अर्चना हो गई, इसका मतलब नौ और एक दस और एक बाईस, बत्तीस हो गए। अब वही पूछ रहा है कुल पैंसठ छात्र हैं, तो शेष छात्र पता करने कितने और जोड़े जाएं, तो sixty five minus thirty two, simple कितना आ जाएगा? थर्टी थ्री, तो ऑप्शन बी। आई थिंक सभी की समझ में आ गया होगा। Sixty five minus thirty two कर दिया हमने, प्राप्त कर लिए कि अभी तक बत्तीस स्टूडेंट हमारे पास हैं, इसका मतलब तैंतीस विद्यार्थी और आ जाए तो सिक्सटी फाइव हो जाएंगे। ठीक है भैया, लगभग सभी को यहाँ तक के क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। चलिए देखिए, आज हमने रैंकिंग ऑर्डर में सिंपल क्या क्या प्राप्त करा, ये मैं आपको एक रिकैप दे देता हूँ छोटा सा। फॉर क्लास के लिए फॉर्मूला हमने आपको बता दिया, टोटल नंबर बराबर क्या है, left plus right minus one है, सॉरी ये हो गया फॉर रो के लिए, ये रो लिख लेते हैं यहाँ, फॉर रो। फॉर क्लास के लिए क्या है, टोटल नंबर बराबर top plus bottom minus one है। ये दो फॉर्मूले बता दिए। अब कल की क्लास में हम कुछ डिफरेंट क्वेश्चन करने वाले हैं, जैसे कि बिटवीन इंटरचेंज वाले, जब आपका प्लेस टुमारो, ठीक है, मतलब कल, और ये हमने पढ़ा आज। कल कौन से क्वेश्चन करेंगे, इंटरचेंज वाले करेंगे, स्थिति पर बदलने वाले, ठीक है, या बिटवीन स्टूडेंट वाले क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। बाकी आप सभी को पता है कि नाइन टू टेन हमारी एक ए एम यूट्यूब पर क्लास है, टू से टू थर्टी हमारी यूपीएससी क्विस्ट पर क्लास है, और फोर से फाइव ये हमारी ऐप पर क्लास है। तो आप सभी को हमारी क्लासेस अटेंड करनी है। और जिन स्टूडेंट्स ने अभी तक प्लस ए आइकॉनिक में Subscription नहीं लिया है वो जल्दी से प्लस ए आइकॉनिक में Subscription लें। आपको Unacademy में यदि कहीं भी कोड रेफर करना है तो आप अप्लाई करेंगे PA01, इससे आपको टेन परसेंट का ऑफ मिलेगा। तो साथ में जो आपके प्राइज विनिंग कॉन्टेस्ट चल रहे हैं उसमें भी आप इस कोड को रेफर कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आप सबसे दो बजे मुलाकात होगी।